ओम श्री गणेशाय नमः। राधे राधे दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल Vrat Katha Astrologer में स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम प्रेगनेंसी के फर्स्ट मंथ से लेकर नाइन मंथ तक चार ऐसे लक्षण आपको बताने वाले हैं जिससे कि आप काफ़ी हद तक अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपकी होने वाली जो संतान है वो एक लड़का होगा। दोस्तों, आज के समय में देखिए लड़का लड़की में कोई भी फ़र्क नहीं है और ना ही करना चाहिए। ये केवल आपकी जिज्ञासा को दूर करने के लिए बनाई गई वीडियो है, तो उसी को ध्यान में रखकर इस वीडियो को देखें। दोस्तों, उन चार लक्षणों की जानकारी देने से पहले अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, बगल में बेल आइकन को भी दबा दें जिससे मेरे आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं प्रेगनेंसी के शुरुआती दिनों में। दोस्तों, मैंने कई सारी वीडियो अपलोड करी हैं, आप उनको भी ज़रूर देखें जो शुरुआती लक्षण होते हैं। इसमें दोस्तों मैं आपको शॉर्टकट में बताऊंगी, अगर आपको शुरुआती दिनों में देखिए बहुत ज़्यादा खाने से स्मेल आती है और ख़ासकर आपको धनिया पसंद नहीं आता है, यानी धनिया की खुशबू आपको पसंद नहीं आती है, आप किसी भी खाने में धनिया डालना पसंद नहीं करते हैं, तो ये लक्षण देखिए बेबी बॉय होने का माना जाता है। वहीं पर अगर आपको आटे से, रोटी से और ख़ासकर चने की दाल से मतलब आपको नफ़रत है, यानी वो आपको बिल्कुल भी पसंद नहीं आती है, उसकी स्मेल भी आपको पसंद नहीं आती है, तो ये लक्षण देखिए बेबी बॉय होने का माना जाता है। दोस्तों, दूसरे लक्षण की बात करें तो देखिए हाथ पैरों में भी काफ़ी सारे बदलाव देखने को मिलते हैं। अगर आपके हाथ पैर मोस्टली ठंडे रहते हैं, गर्मियों में भी आपको मतलब अपने पैरों में ठंडापन महसूस होता है और आपके पैरों से मतलब तलवों में से आपको प-, मतलब पसीना जैसा पसीज रहा है, यानी आप चप्पल पहन रहे हैं, बैठे हुए हैं, तब भी आपको अपने पैरों में से पसीजा हुआ सा लगता है, यानी पसीना जैसा लगता है, तो ये लक्षण भी देखिए बेबी बॉय होने का माना जाता है। दोस्तों, शुरुआती दिनों में देखिए आपका चेहरा भी अगर बहुत ज़्यादा मुरझाया हुआ लगता है, यानी आपको डार्क लगता है, पहले से आपके चेहरे पे रौनक ख़त्म हो गई है, आपका चेहरा मुरझाया हुआ लगता है, तो ये लक्षण भी बेबी बॉय होने का माना जाता है। नेक्स्ट लक्षण की बात करें तो दोस्तों, अगर गर्भ में लड़का होता है तो मोस्टली जो गर्भवती महिला है उसके देखिए कूल्हे में दर्द रहता है, कमर में दर्द रहता है और ये दर्द अगर आपको डिलीवरी तक देखने को मिलता है तो माना जाता है कि आपने बेबी बॉय को कंसीव किया है। वहीं पर दोस्तों, अगर आपको छठे सातवें महीने से अगर आपके जो बैली है यानी पेट के निचले हिस्से में अगर हल्का हल्का आपको दर्द होने लग गया है, खिंचाव महसूस होता है, आपका पेट बहुत ज़्यादा कड़क हो गया है, तो ये लक्षण भी देखिए बेबी बॉय होने का माना जाता है। साथ ही अगर आपके पेट का आकार देखिए गोलाकार ना होकर यानी फुटबॉल जैसा नहीं है बल्कि चपटा है और नीचे की तरफ आपका झुकाव बढ़ता जा रहा है, तो ये लक्षण देखिए बेबी बॉय होने का ही माना जाता है।
प्रेगनेंसी के दौरान देखिए आप कम खाते पीते हैं, यानी आप थोड़ा सा खा लेते हैं तो आपको अपना पेट भरा हुआ लगता है। जैसे कि आपने थोड़ा सा खाया तो आपको खाने की इच्छा नहीं होती, आपको लगता है कि मेरा पेट भर चुका है, तब भी आपका वेट बढ़ रहा है। और आपकी देखिए प्रेगनेंसी के दौरान अगर 10 से 15 किलो या 15 से मतलब अगर 20 किलो तक भी अगर आपका वेट बढ़ गया है नाइन मंथ तक, तो ये लक्षण देखिए बेबी बॉय होने का ही माना जाता है। दोस्तों नाइन मंथ प्रेगनेंसी के दौरान देखिए कई सारे मतलब हार्मोनल चेंजेस गर्भवती महिला में देखने को मिलते हैं। अगर आपको नाइन मंथ में अपने बालों में मतलब थोड़ा सा ऑयलीपन या रूखे से बाल आपको ड्राई बाल दिखाई दे रहे हैं तो ये लक्षण भी बेबी बॉय होने का माना जाता है। साथ ही दोस्तों आठवें नौवें महीने में देखिए प्रेगनेंसी के दौरान कई गर्भवती महिलाओं को अपनी जो नाक है यानी नोज़ मोटी दिखती है और कईयों को अपनी जो बैक नेक होती है यानी आपका जो गला होता है, गर्दन होती है, वो भी अगर आपको काली दिखाई दे रही है पीछे की तरफ से तो ये लक्षण भी बेबी बॉय होने का माना जाता है। तो दोस्तों ये काफ़ी सारे हमने लक्षण आपको बताए हैं, इससे आप एक अंदाज़ा ज़रूर लगा सकते हैं कि आपने बेबी बॉय को कंसीव किया है या बेबी गर्ल को। दोस्तों अगर आपको हमारी जानकारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप सभी को ओम श्री गणेशाय।